नमस्कार साथियों, आज के हम इस वीडियो में 30 अप्रैल 2023 को आयोजित PatnaHIGH COURT ASSISTANTCUTOFF exam के एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना हो सकता है इसे जानने की कोशिश करेंगे। एक्सपेक्टेड कट ऑफ के निर्धारण में हमने जिन पैरामीटर्स का प्रयोग किया है उनमें पहला है आपके द्वारा दिया गया रिव्यू, दूसरा है क्वेश्चन पेपर की डिफिकल्टी लेवल, तीसरा है number of vacancies, negative marking नहीं है। अगर हम क्वेश्चन के डिवीजन की बात करें तो 25 क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग के थे, जिसकी डिफिकल्टी लेवल की बात करें तो इजी के रूप में रखा जा सकता है। क्योंकि बिहार के बच्चों की एक समस्या होती है इंग्लिश को लेकर, तो उनके लिए पेपर मॉडरेट था, 25 क्वेश्चंस थे। हिंदी इजी की श्रेणी में आप इसे रख सकते हैं। जीएस के क्वेश्चन मॉडरेट टू टफ थे, क्योंकि पॉलिटी वाले जो क्वेश्चंस थे वो कूट वाले क्वेश्चन थे और कूट वाले क्वेश्चन अपने आप में टफ हो जाते हैं, तो अगर उनकी डिफिकल्टी लेवल को भी साथ लिया जाए तो जीएस के पेपर को हम मॉडरेट टू टफ की श्रेणी में रख सकते हैं। कंप्यूटर के जो क्वेश्चन थे वो सामान्य थे। ओवरऑल पेपर को हम मॉडरेट की श्रेणी में रखेंगे। अगर हम नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो इस बार कुल 550 पद हैं। अगर हम कैटेगरीज वाइज कट ऑफ देखें तो जो जनरल कैटेगरी है, जिसको कि अनरिजर्व कैटेगरी कहते हैं, उसकी कट ऑफ 75 के अप्रॉक्स रहने वाली है, यानी कि 75 के आसपास है, एक नंबर कम या अधिक, तो आप मुख्य परीक्षा की तैयारी में लग सकते हैं। साथ ही साथ सेम कैटेगरी की फीमेल कैटेगरी की कट ऑफ आपको अगले साइड में दिखाई दे रही होगी, उसे भी आप देखते जाएं। E W S, B C one, B C two, seventy one से seventy two, S C, S T का कट ऑफ और फिर रिस्पेक्टिव फीमेल कैटेगरी के कट ऑफ को आप देख सकते हैं। कुल मिलाकर अगर हम जिस्ट में बात करें, कंक्लूड करें इसको नेट एंड सेल में, तो 75 प्लस अगर आपके आ रहे हैं और आप यूआर या जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप मुख्य परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं।